के इस वीडियो में मैं आपको डेट्स के बारे में बताऊंगा पाइथन में डेट एक डेटाटाइप नहीं है बलके एक मोडिूल है डेट टाइम का जिसे हमें इमपोर्ट करवाना पड़ता है फिर उसका अब्जेक्ट क्रियेट करना करना पड़ता है डेट के साथ वर्क करने के लिए तो सबसे पहले हम इंपोर्ट करेंगे इंपोर्ट देट टाइम इसका हम एलिएस जनरेट करेंगे कि एज डीटी अब हम चाह रहे हैं कि हमारे पास जो करंड डेट है जो चल रही है उसकी इनफॉर्मिशन आजए तो उसके लिए डीटी डाट डेट टाइम मोड्यूल उसके अंदर डेट टाइम का मैथड यह डीटी एक मोड्यूल है डेट टाइम का इसके अंदर एक किलास है और उसके अंदर एक नौ का मैथड है जो के हम कॉल कर रहे हैं इसको हम किसी variable let's suppose x में save करवा देते हैं तो हमारे पास x में current जो date है उसकी information आ चुकी है अब हम इसे print करवाएंगे print x तो आप देख सकते हैं जो current date है वो हमारे पास आ चुकी है जो current time in seconds even in milliseconds हमारे पास आ चुका है तो आप देख सकते हैं यहां पर year की information है month की है उसके बाद day जो हमारा है 28 तो अगस्थ चल रहा है उसके बाद clock में 6 बज़कर 29 मिनट हो चुके हैं 36 seconds और आगे milliseconds अब हम चाह रहे हैं के हमारे पास सारी information ना आए बलके हम सिरफ जो current year है वो return करवाना चाह रहे हैं तो चुके हमारे पास इस x में information आ चुकी है जो के अब हम यहां पर लिखेंगे x.year अब अगर हम इसे print करवाते हैं तो हमारे पास सिरफ इयर प्रेंट होगा इसी सिमिलरली हम जो date का object भी create कर सकते हैं उसके लिए हम जो यह constructor है उसमें values पास कर देंगे like year की 2020, month 5th, and 17th तो अब जो हमारे पास value print होगी जो हमने इस object को पास की है वह एगी तो आप देख सकते हैं कि जो object हमने create किया है date का हमारे पास उसकी value हमारे पास आ चुकी है यहाँ पर जो date time है यह basically उस class का constructor है date time module की class का similarly हम year, month, or day उसका name भी print करवा सकते हैं as a string उसके लिए function use होगा उसके लिए function use होगा एस ट्री और एप टाइम यहाँ पर अगर हम day का name print करवाना चाहरे हैं तो percentage sign a तो यह जो current day है उसका name as a string प्रेंट करवा देगा similarly b it will print name of the month c इसी तरह और भी बहुत से directives हैं जो के आप online search कर सकते हैं और उन्हें यूटिलाइज कर सकते हैं तो इस वीडियो में हमने जो date time का module है उसके बारे में सीखा thank you for watching